To connect intellect with Baba,
अपनी बुद्धि को बाबा से जोड़ने के लिए ये आवश्यक है
it is important to keep intellect
कि हम बुद्धि को
free from all thinking.
सब व्यर्थ से मुक्त रखें,
Keep intellect very detached,
अपनी बुद्धि को एकदम न्यारा रखें और हर एक चीज से परे रखें।
above everything, even when it's necessary to use intellect
जब भी बुद्धि की आवश्यकता हो किसी बात में,
to have to discern and decide for planning
कुछ निर्णय करने के लिए, कुछ प्लान करने के लिए या कुछ समर्थ संकल्प के लिए,
or good ideas, but then be detached
उसको इस्तेमाल करें और फिर उससे परे चले जाएं, क्योंकि ड्रामा
because drama is perfect, drama is accurate, is beneficial,
एक्यूरेट है, यथार्थ है, ड्रामा कल्याणकारी है
always cooperate Baba's task.
और सदा बाबा के कार्य में सहयोगी है।
So when there is unshakable
तो जब हम ऐसे
100% faith in drama,
स्थिर रहेंगे और हमारा निश्चय ड्रामा पर सौ प्रतिशत रहेगा, तो हम अपनी बुद्धि को इस्तेमाल भी कर पाएंगे और उससे परे भी जा सकेंगे, बेहद में जा सकेंगे।
then we can use but also we detach it completely beyond, above. So now
तो अभी
I take my intellect beyond and above
मैं अपनी बुद्धि को यहाँ से परे बेहद में ऊपर ले जाती हूँ, इस देह से परे ले जाती हूँ।
body is just a vehicle instrument,
देह केवल एक वाहन है, एक इंस्ट्रूमेंट है, यंत्र है,
and I have to use body whenever I
और मुझे इस देह का इस्तेमाल करना है जब भी ज़रूरत हो इसे इस्तेमाल करूं।
but at this time,
लेकिन इस समय
my intellect has to be with Baba,
मेरी बुद्धि बाबा से जुड़ी होनी चाहिए।
one who is incorporeal,
बाबा जो निराकार है,
just a sparkling beautiful light.
एक चमकती हुई सुंदर प्रकाश है, बिंदु है।
He is the one who is the source and restorer.
बाबा ही हर चीज़ का स्रोत है और बाबा ही
Ocean of love, ocean of peace,
वरदाता है, दाता है, प्यार का सागर है, शांति का सागर है, ज्ञान का सागर है।
seed of the world tree,
बाबा ही विश्व सृष्टि का बीज रूप है
powers and virtues are merged in Baba.
और सर्व गुण और शक्तियाँ बाबा में बीज में समाई हुई हैं।
We are all Baba's creation.
हम सब बाबा की रचना हैं।
So whatever is within the seed
तो जो भी बीज के अंदर समाया हुआ है
in the creation.
वही उसकी रचना में भी है।
So look at yourself as a soul,
तो अपने आप को देखें एक आत्मा रूप में, एक बीज रूप में,
and feel from the seed
और उसको महसूस करें, उस बीज अवस्था को महसूस करें और उसमें वो सब गुण, विशेषताएँ,
its knowledge
ज्ञान
in the seed of the self.
उस बीज में अपने आप में महसूस करें।
There is love,
प्रेम महसूस करें, प्रेम स्वरूप,
image of peace,
शांत स्वरूप।
and all Baba's powers.
और बाबा की सर्व शक्तियों को महसूस करें।
Baba is the creator,
बाबा रचता है,
parents of the soul.
आत्मा के माता पिता हैं।
So I inherit all the qualities of Baba, powers of Baba.
इसलिए मैं बाबा की सब शक्तियाँ, सब विशेषताएँ मुझे वर्षे के रूप में मिली हैं।
So my intellect
मेरी बुद्धि
is just focused on the seed,
मेरी बुद्धि उस बीज पर, बाबा पर जो कि बीज रूप है, उस पर केंद्रित है।
Baba is the seed, I am also as master
और मैं भी एक मास्टर बीज रूप हूँ बाबा की तरह ही।
So awareness
तो ये भान
of my elevated self,
मुझे अपनी श्रेष्ठ अवस्था का भान है।
I remain stable
मैं एकदम स्थिर हूँ।
on the seat of self-respect.
अपनी स्वमान की सीट पर एकदम स्थिर बैठी हूँ।
Intellect feels being pulled by Baba.
मेरी बुद्धि ऐसे महसूस हो रही है जैसे उसको बाबा अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं मेरी बुद्धि को।
There is deep silence
एक गहन शांति का अनुभव कर रही हूँ।
of and of intellect.
संकल्पों की शांति, बुद्धि की शांति,
This experience of silence
ये शांति का अनुभव
make me feel elevated,
मुझे और भी ऊंच अवस्था का अनुभव दे रहा है, श्रेष्ठ अनुभव दे रहा है।
going higher and higher.
मैं और भी ऊँचा ऊँचा जाती जा रही हूँ।
Feeling of being an angel.
मुझे फरिश्ता रूप का अनुभव हो रहा है।
In this angelic stage,
और इस फरिश्ते रूप की स्थिति में
the company of angelic Bap Dada.
बाप दादा के फरिश्ते रूप का साथ है।
Let us take drishti from Baba
आइए अभी बाबा से दृष्टि लेंगे
and be in this angelic state, silence of intellect.
और इस फरिश्ता स्वरूप की स्थिति में स्थित रहेंगे और बुद्धि एकदम शांत अवस्था में।
Shanti, welcome to Avyakti.
Om Shanti, सभी का स्वागत है अभी अव्यक्ति परिवार में, याद की यात्रा सीरीज में। और अभी शुरू कर रहे हैं पावर ऑफ साइलेंस, शांति की शक्ति। आज पहला दिन है शांति की शक्ति का, और अभी हम सुनेंगे मोहिनी दीदी जी से।
Shanti, everyone.
Om Shanti सभी को।
I'm sure everyone is well, everyone is
मैं जानती हूँ कि सभी ठीक होंगे, सभी अच्छे होंगे, सभी खुश हैं।
Yes.
मैं समझ सकती हूँ। आप बताइए, सभी खुश हैं?
Yesterday we had beautiful conversation with Sister Jayanti, and I very good
कल हमें, हमने बहुत अच्छी बातचीत की रूह रिहान की जयंती बहन के साथ, और मुझे अच्छी फीडबैक मिल रही है उससे कि ये बहुत ही जैसे पारिवारिक रूह रिहान जैसे लगी हूँ सबको।
and feeling this Thursday, Baba gave indication, signal for all of us
तो इस, इस सदगुरुवार को बाबा ने हमें निर्देश दिया है हम सबको कि हम शांति का, शांति की शक्ति का इस्तेमाल करें, प्रैक्टिस करें।
to silence. Many must have done days retreat of silence.
तो आप सबने किया होगा वो अभ्यास आधे दिन का या पूरे दिन का या सुबह कुछ घंटों का शांति का अभ्यास किया होगा, लेकिन अभी हम थोड़ा अलग करेंगे।
Morning, few hours of silence. But this we do in a different way. Silence, few times
ये हम ऐसे करेंगे कि 10 मिनट शांति पूरे दिन में 10-10 मिनट शांति बीच-बीच में करते रहेंगे।
and we'll tell you the timing. Why I
तो आखिर में हम बताएंगे आपको कैसे करना है ये आज के सेशन के आखिर में।
you know, some job also, all of us, we are karma yogis.
मैं जानती हूँ सबके काफ़ी आत्माओं के पास जॉब है या कर्मयोगी हैं सब लोग, कुछ खाना बनाना रहता है या कुछ बातचीत करनी रहती है, तो सबका दिन बहुत ही व्यस्त जाता है, व्यस्त रहता है।
We we have to it's quite routine
लेकिन
to kind of experience silence and then see
साथ ही इस शांति का अनुभव करने के लिए और ये महसूस करने के लिए कि जब हम कर्म करते हैं तो क्या उसमें अंतर है शांति से और कर्म में क्या अंतर है, ये महसूस करने के लिए हम इसका अभ्यास करेंगे।
what is
तो इस बारे में हम आखिर में बताएंगे सबको कि कैसे अभ्यास करना है।
दीदी बोल रहे हैं कि कैसे हम हम ये शांति की शक्ति का इस्तेमाल करें, उसको बढ़ाएँ कि जैसे मैं क्या सोच रहा हूँ या सोच रही हूँ, क्या बोल रहा हूँ, तो शांति की शक्ति का इस्तेमाल करेंगे तो उसकी क्वालिटी उसकी बहुत अच्छी अलग होगी।
Creating power of and of am I thinking or speaking? After silence, quality will be very different. And as Baba said, we will be experiencing like angelic state.
तो शाम को मैं ऐसे आ, आ,
Let's do it, experiment with what Baba is
एक एंजल जैसे अनुभव कर रही थी, फरिश्ता जैसे।
sending note to all
तो हम सभी को ये नोट भेज रहे हैं सब अव्यक्ति परिवार वालों को, सब डबल फॉरेनर्स को, कि जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं हमारा ये अभ्यास, क्योंकि कुछ ही दिन पहले मुझे मैंने मैं मेरी बुद्धि बहुत ही व्यस्त थी कि कुछ निर्णय करने में या बहुत प्लानिंग कार्यों में बिज़ी थी, व्यस्त थी।
all those who I I was very engaged intellectually in the sense, you know, decisions on lot of things and planning on lot of things. And I just felt that I really want,
तो मुझे महसूस हुआ कि मुझे थोड़ी शांति की आवश्यकता है, मैं शांत रहना चाहती हूँ।
really want to be quiet in the sense of let my intellect be in silence, let my just quiet, you know.
तो मैं चाहती हूँ कि मेरी बुद्धि शांति में रहे, मैं चाहती हूँ कि वो शांत रहे बुद्धि।
I just quiet, I felt. And then I was able to do 15 minutes my
और जब मैंने वैसा किया तो पंद्रह मिनट ये अभ्यास किया, बुद्धि की एकदम शांत अवस्था का अभ्यास किया, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा।
and I loved it so much and I felt very good. I was sharing with silence so-called time leaders.
और फिर मैंने जब जब सबको इसके बारे में बताया उस रिट्रीट में,
We always concentrate on mind,
हाँ, मैंने बताया कि हम हमेशा हम मन की शांति के बारे में बात करते हैं कि मन ऐसे संकल्प पैदा ना करे, व्यर्थ ना उत्पन्न करे या ज़्यादा संकल्प ना पैदा हों।
thinking of excess Then I realized that intellect,
लेकिन मुझे जब ये एहसास हुआ कि बुद्धि की शांति भी बहुत आवश्यक है।
how many of sometimes feel that there's some
आप में से किनको ये ये लगता है बीच-बीच में कि बुद्धि जैसे थक गई है बीच-बीच में, थोड़ा प्रेशर है बुद्धि पर।
pressure or you know, your intellect has worked. And intellect has a lot of whole day.
तो बुद्धि बुद्धि में बहुत बुद्धि बहुत सारे काम करती है पूरे दिन में।
It mind intellect has to discern,
मन तो सोचता है लेकिन बुद्धि को निर्णय करना पड़ता है, उसको बोल बताना पड़ता है कि क्या सही है, क्या गलत है।
say what not to do, what is right. So right?
तो ये जैसे उसका काम है बुद्धि का।
So not only think of silence of mind,
तो सिर्फ मन की शांति नहीं लेकिन बुद्धि की भी शांति।
you know, so my experience of that,
तो मेरा अनुभव उसमें ऐसा है कि मैं अभी भी करती हूँ, ये मुझे अनुभव हुआ कि एक कर्म योगी की तरह उस शांति को अपनाएं, मन की शांति, बुद्धि की शांति दोनों को अपनाएं अपनी कर्म योगी जीवन में।
I realized that let us integrate karma yogi in our life. Because mind for intellect. So Baba that one shows to see that mind is free from
तो जब बाबा ने ये निर्देश दिया हमें कि एक तो है कि हम देखें कि मन किसी भी व्यर्थ से मुक्त है, कुछ भी ऐसे नहीं सोचता है व्यर्थ में, और उसके साथ साथ ही बुद्धि भी ऐसी होनी चाहिए।
unnecessary thought. Same way but many times
लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि हम शांति में तो रहते हैं लेकिन शांति में हम कुछ गीत सुन रहे हैं, म्यूजिक सुन रहे हैं या
you silence you yet we are some songs or meditation.
Doing silence.
भले मेडिटेशन के लिए, योग के लिए उसको सुने, लेकिन बाबा ने कहा कि शांति, मन की शांति, बुद्धि की शांति।
But Baba said that silence of mind, silence of intellect. But also there is organs, no?
तो हमें क्या करना है कि क्योंकि हमारे देह के अंगों का भी आकर्षण रहता है हमारे हमारे ऊपर।
Plus, let me turn on see if there are images. And this happens so often now, right?
तो तो बहुत बार ऐसा होता है कि
All the time. Because it's like organs are pulling
कि हमारे शरीर के अंग हमारी आत्मा को कर्म में खींच रहे हैं।
We might but maybe not always.
हम हम कह सकते हैं कि ये आवश्यक है, लेकिन हर समय नहीं।
So how do we also, like Baba said, I'm the master.
वो कर्म आवश्यक है, लेकिन हर समय नहीं। और जैसे बाबा ने कहा, मैं master हूँ तो ये अंग मुझे, मुझ मास्टर को आकर्षण नहीं करने चाहिए।
So why organs pull the master to do things? So it is like
मैं मास्टर हूँ, मैं राजा हूँ।
so not to just be in silence for 10 minutes, 15 minutes.
तो सिर्फ़ शांति 10-15 मिनट की शांति।
Same is with the eyes.
ऐसे ही आँखों का भी हम अगर देखें तो
Let me see the news, let me hear this.
मुझे न्यूज़ देखना है, मुझे लैपटॉप देखना है, तो सुनने का भी ऐसे।
So I listening also. So observe where these sense organs or these physical organs are not pulling mind and intellect.
तो ऐसे शांति मैं अनुभव करूँ जिसमें ये शारीरिक अंग मुझे अपनी ओर खींचे नहीं, मन बुद्धि को आकर्षित नहीं करें।
Otherwise, silence of thoughts could be like a forceful thing I'm doing.
नहीं तो वो संकल्प की शांति ऐसे ज़बरदस्ती होगी कि हाँ
I, I don't want, I should be in silence. But
कि हाँ मेरे अंदर से आएगा कि हाँ मैं करना चाहता हूँ, लेकिन वो ज़बरदस्ती होगा।
with determination for 10 minutes, I'm not going to play music or hear something.
तो निश्चय से दस मिनट शांत बैठे निश्चय के साथ कि मुझे कोई भी गीत नहीं सुनना है, म्यूज़िक नहीं सुनना है।
Same is I'm not going to speak.
तो ऐसे ही मैं बोलना भी नहीं चाहता हूँ या चाहती हूँ, कुछ भी बात नहीं करना चाहता हूँ दस मिनट के लिए।
See images and and silence of mind and combination of these four,
मुझे कोई तस्वीर को नहीं देखना है किसी भी। तो ऐसी शांति, इन चारों का कम कॉम्बिनेशन, ये चारों एक साथ हम कल से ये अभ्यास करेंगे।
we will practice from tomorrow. We do it before sleeping today also.
आज भी सोने के पहले हम अभ्यास कर सकते हैं।
So it is silence to be
तो ऐसा नहीं कि शांति माना न्यूट्रल माना कुछ नहीं करना, लेकिन ये एक शक्ति है।
but we saying it is a power. In that silence, we take one of the practice.
इस ये शांति की शक्ति, ये अभ्यास जैसे हम हम मुझे सोचना नहीं है, जैसे मुझे आदि अनादि स्थिति का अनुभव अच्छा लगता है, तो जैसे निराकार एक बीज रूप अवस्था में, तो उसमें तो कोई भी संकल्प भी नहीं आता है उस अवस्था में, निराकारी अवस्था में।
We are not thinking, let's say I like eternal state, and it incorporated as a seed. So there are really no So how do I just practice
तो मैं कैसे इसका अभ्यास करूं?
about love, not thinking, but
तो मैं सोच रही थी प्रेम की शक्ति, स्नेह की शक्ति, सिर्फ सोचना नहीं लेकिन अपने अंदर वो शक्ति अनुभव करना और उस स्थिति में बने रहना।
I'm peaceful, I'm loveful,
मैं पवित्र हूँ, मैं स्नेह स्वरूप आत्मा हूँ, शांत स्वरूप आत्मा हूँ, और फिर उसका अनुभव करना, उस पवित्रता का अनुभव करना, उस प्रेम का, शांति का अनुभव होना, ये अंदर की भावनाएँ आनी चाहिए ऐसे।
and Experience that purity, love, just feeling. So if we do it five
तो अगर हम ऐसा पाँच या पाँच बार दिन में करेंगे, हम हम आपको समय बताएँगे कब कब हम एक साथ करेंगे, लेकिन अगर अगर आप उस समय व्यस्त हैं और आप नहीं कर सकते उस समय वो अभ्यास, तो लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि मेरे को आकर्षण होती है कि मुझे इस समय पर यह अभ्यास करना है।
we will where we all will do. And if by chance you cannot do because again which was so then we are pulled it's not really but pull from
अगर हमारी ऐसी दिनचर्या बन जाए तो उस समय मुझे आकर्षण होगा।
that shouldn't happen But again, as I said, that habit of doing.
तो जैसे मैंने कहा कि हमारे ये संस्कार होना चाहिए कि उस उस शांति के अनुभव में मैं आकर्षित होता रहूँ।
So then yesterday morning, beautiful experience of like
आज सुबह मुझे बहुत अच्छा अनुभव हुआ कि मेरी बुद्धि बाबा आकर्षित कर रहा है उस बुद्धि को, और बहुत अच्छी भावनाएँ मेरे अंदर आई कि आज,
feeling, some very beautiful and those feelings were connected inside there today. So clear. And then I realized
और ये बहुत स्पष्ट था अनुभव जो मुझे हुआ, और मुझे फिर ये पता चला कि मैं Baba मैं बाबा से जुड़ गई और मैं ये स्पष्ट रूप से ये अनुभव कर पाई।
with me of intellect, and you could feel very clear. So you're not deciding through intellect,
तो ऐसा नहीं कि आप सिर्फ बुद्धि से निर्णय ले रहे हैं, लेकिन कि आ,
but you are forcing things and your alignment with what drama will be, how you know.
कि आपका ड्रामा के साथ एकदम जुड़े हुए हैं कि कैसे सब कुछ हो रहा है।
So having Baba silence then there will be clarity.
तो ये बाबा की ओर से ये आकर्षण, ये शांति का आकर्षण जब होगा तो बहुत ही स्पष्ट हो जाएंगी, बहुत सारी बातें बहुत स्पष्ट हो जाएंगी।
Even if I believe in drama,
भले ही मैं ड्रामा पर निश्चय करती हूँ तो कोई भी संशय नहीं है, लेकिन कोई भी अगर सूक्ष्म रूप से भी संशय है तो वो भी खत्म हो जाएगा, बहुत सब कुछ बहुत स्पष्ट हो जाएगा।
I don't what will happen. Even those thoughts won't come because everything so when we are observing silence,
तो जब हम उस शांति का अभ्यास करेंगे, जैसे आज भी आज भी हमने दो मुरली पढ़ी हैं, सुनी हैं, तो बहुत सारे पॉइंट हैं मुरली में।
like even today, you know, we heard two lot of but in which we heard
तो एक मुरली से मुझे ये पॉइंट बहुत अच्छा लगा जो गायत्री बहन ने आज सुबह पढ़ी कि दो गुण, दो विशेषताएं, एक तो उपराम, उपराम मना परे, परे रहना,
this morning, there are two qualities. Upram. Upram means be above. One beyond, but this is above. And then said paropkari, paropkari always you know, like feelings for us.
ऊपर रहना, एक छो, हर छोटी चीज से ऊपर रहना, उपराम। और दूसरा बाबा ने कहा परोपकारी, जिसका मतलब है कि सबके प्रति कल्याण की भावना, परोपकारी, उपराम और परोपकारी दोनों विशेषताएं।
And especially someone who has, you know, challenging or
तो खास तौर पर ऐसा कोई जो जिसके संबंध में थोड़े संघर्ष है या जिसके संस्कार में थोड़ा संघर्ष है, तो मेरे लिए मेरे अंदर से बहुत अच्छी भावनाएं होनी चाहिए उनके लिए, किसी के प्रति दुर्भावना नहीं।
I should have lot of so even if my mind is not ill or what happened difficult, but because good wishes, lot of settling of
तो क्योंकि शुभ भावनाएं शुभ भावनाएँ होनी चाहिए, क्योंकि कर्मों के बंधन हैं जो जो सेटल हो रहे हैं।
Because some of karmic accounts are more physical, some are very subtle.
क्योंकि कुछ तो कुछ होते हैं जो शारीरिक रूप से हम चुक्त करते हैं, लेकिन कुछ होते हैं जो सूक्ष्म रूप से, वो सूक्ष्म जो संबंध हैं या कर्मों के बंधन है, वो शुभ भावना से चुक्त हो सकते हैं।
So those subtle can be settled by having good wishes for the soul. So that whatever you for me, what I think for you, hmm,
जो आप मेरे लिए सोचें वो तो वो आप पर है, लेकिन मैं दूसरे के लिए शुभ भावना रखूँ, कल्याण की भावना रखूँ दूसरों के लिए।
for you, I will always I will always um, company of Baba.
तो मेरा मेरा मन, मेरी बुद्धि बाबा के साथ में रहनी चाहिए।
So when we have from our heart pure feelings and good wishes place, a lot of happening.
तो मेरे अंदर जब शुभ भावना, शुभ कामना होगी तो बहुत सारे कर्म बंधन मेरे सूक्ष्म कर्म बंधन चुकतू होते जाएँगे।
So what I'm saying that when we will have this 10 minutes and another every two hours doing, what's the difference how you are doing the legwork after
तो जब हम ये दस मिनट की शांति का अभ्यास करेंगे या हर दो घंटे में वो दस मिनट हम लगाएँगे, तो आप देखेंगे कि कितना अंतर आता है मेरे वचन में, मेरे कर्म में, मेरे संकल्पों में, कैसा अंतर आ जाता है।
the experience
आप ये अनुभव कर पाएँगे और फिर उस शांति की शक्ति का इस्तेमाल आप कर पाएँगे।
and power of silence. So doing in the sense we will do it, but we have lot of pleasant realizations, experiencing very clarity of feelings.
तो जब हम अच्छे से करेंगे कल से, लेकिन आपको बहुत अच्छे ऐसे अनुभव होंगे और स्पष्टता, उन भावनाओं की स्पष्टता अनुभव होगी।
Feelings are sometimes very mixed, you know, like thoughts are very mixed.
क्योंकि कई बार होता है कि वो संकल्प बहुत मिले जुले होते हैं, तो हमें स्पष्ट नहीं पता चलता कि मुझे पता नहीं चलता कि मुझे क्या करना है क्या नहीं है, ऐसी ऐसी भावनाएँ आती हैं।
We can't I don't know what to do. These kinds of, but feelings are entangled sometimes.
तो वो जो भावनाएँ हैं वो मिली जुली रहती हैं, आपस में उलझी रहती हैं।
About same thing. Sometimes you don't like it, sometimes that again, you know, it's like those so many different kinds of
कभी कभी आपको कुछ अच्छा लगता है, कुछ नहीं लगता है, तो बहुत सारी भावनाएँ आपस में उलझी होती हैं।
and then you, when your feelings get
तो जब जब ये सब भावनाएँ शांति की शक्ति से बहुत ही स्थिर हो जाती हैं, बहुत स्पष्ट हो जाती हैं, तो वो स्पष्टता जो आती है उससे और बाबा से जो भावनाएँ आपको अनुभव होती हैं, दूसरों से जो भावनाएँ, जो वाइब्रेशंस आती हैं, वो बहुत ही स्पष्ट होती हैं।
and then the comes feeling from Baba, even feeling from others. So it is very to also sort out of the feelings
तो जैसे हम अपने भावनाओं को ठीक कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, सुलझा रहे हैं, जैसे
like few months you feel good thing. After few months, you not you still say, oh, I'm not clear now. What happened there? Hmm? So silence will help develop our capacities of
तो क्या करना है कि शांति की शक्ति, तो उससे क्या होगा, हमारी क्षमता, सोचने की क्षमता, महसूसता की क्षमता बढ़ती जाएगी।
and because I had shared sometimes that used one so whenever there is very adverse situation for
क्योंकि क्योंकि पहले भी मैंने कुछ कई बार बताया है, जो जो युक्ति मैं अपनाती हूँ कि जब भी कोई ऐसी परिस्थिति हो, बहुत ही कठिन परिस्थिति हो, तो बहुत ही गहन शांति, बाबा बहुत ही गहन शांति में चले जाते थे।
self, Baba very sometimes 20 minutes.
कई बार 20 मिनट, और एक बार तो ऐसा हुआ कि वो दो तीन घंटा गहन शांति में बैठे रहे।
And three hours from Baba six.
तीन बजे से लेकर सुबह छः बजे तक वो गहन शांति में बैठे रहे।
And as soon as you go in the room to direction from Baba, he deep
तो जब भी आप और तब तब जो भी बाबा के कमरे में गया उनसे कुछ निर्देश लेने के लिए, तो इतनी उनकी शक्ति थी वहाँ पे शांति की, तो कोई भी ऐसी कठिन परिस्थिति ऐसे बाबा हल करते थे।
and Baba called that Mansa Seva. That's the power Baba using where all these obstacles We are in a world which is it's ironic.
तो अभी तो कलयुग का वातावरण बहुत ही नकारात्मक है, नेगेटिव है।
Weighted thing on it. Yes, truth and <laughs> establishment of God's kingdom. So naturally, other also uh, or uh, negative energy will try to stop you or
तो हम तो भगवान का राज्य स्थापन कर रहे हैं, स्वराज्य स्थापन कर रहे हैं। तो अब आज के वातावरण के हिसाब से तो वो नेगेटिव जो एनर्जी है वो आप पे प्रभाव डालने की कोशिश करेगी, लेकिन हम वो नहीं चाहते हैं, हमें तो आगे बढ़ते रहना है।
we have forward.
तो इसलिए हमें ये अभ्यास करना है।
So how silence
तो ये शांति का जो अभ्यास हम करेंगे, एक हफ्ते के लिए करेंगे और फिर उसको आगे बढ़ाते रहेंगे,
for one week, then based on practical. Mm-hmm.
जितना हो सकेगा हम आगे बढ़ाते रहेंगे उस अभ्यास को।
And again,
तो आज भी जैसे बाबा ने बहुत अच्छे से कहा कि मैं जो भाग्य मुझे मिला है, जो कि मैंने सबको भाग्य एक समान दिया है, लेकिन आपको अपनी भाग्य की तस्वीर स्वयं बनानी है, अपनी आँखें, अपना चेहरा बनाना है खुशनुमा, और हमारे भान में वो रूहानी प्यार होना चाहिए जो मेरी आँखों से झलके।
I had the good fortune make a portrait yourself where your eyes and your face have to be beautiful and have, have spiritual love in your awareness. So for that, Baba said you have to do
तो बाबा ने सबको एक समान दिया है वो भाग्य, तो वो प्रैक्टिकल में मुझे करना पड़ेगा।
where portrait is that fortune has been
अपना तस्वीर बनाना, जो भी भाग्य दिया है बाबा ने उसको साक्षात रूप में मुझे बनाना है।
reality, right? And Baba said that it's so easy. Put the step in Baba's step.
और बाबा ने कहा यह बहुत सहज है कि हर कदम बाबा के कदम पर रखता जाऊँ और मैं देखूँ कि बा, ब्रह्मा बाबा ने कैसे किया।
And Brahma Baba did it.
शिव बाबा के तो कदम नहीं है, उन्होंने कुछ कर्म ऐसे नहीं किया, लेकिन ब्रह्मा बाबा ने किया, तो उनके कदम पर मैं कदम रखता रहूँ।
But Brahma so you can always see take not only in the sense of physical surrender and all his family,
तो उन्होंने क्या कैसे कदम रखे, हर कर्म में कैसे उन्होंने किया, शारीरिक रूप से नहीं लेकिन जैसे उन सूक्ष्म रूप से कैसे वो सरेंडर हुए, अपने परिवार को कैसे आ,
children, how at every situation,
हर परिस्थिति में बाबा ने, ब्रह्मा बाबा ने कैसे उसका सामना किया,
not for very beneficial, whatever he decided,
जो भी उन्होंने निर्णय लिया, भले ही
but also moving forward.
सिर्फ कल्याणकारी नहीं लेकिन आगे बढ़ते रहने के लिए।
Baba destination, you have to reach,
बाबा ने ये बताया कि ये आपका लक्ष्य है और आपको पहुँचना है।
and he said it is a race.
और फिर बाबा कहते हैं कि ये रेस है, तो देखते हैं सबसे पहले कौन पहुंचेगा।
Let's see who reaches It's your home, you have to go.
ये आपका घर है जिस जहाँ आपको जाना है, तो आपकी बुद्धि परम धाम में रहनी चाहिए हर समय।
Your mind has to be uh, Paramdham. So looking at the steps he took, spiritually,
तो ये कदम, ये स्टेप देखते हुए आगे बढ़ते रहें, बाबा के कदम पर कदम रखते रहें।
you have to
बाबा कहते हैं कि आपको बेहद की कमाई तो करनी ही है, लेकिन आपको बाबा बाप समान भी बनना है।
Income, like Baba. Hold on, Baba.
तो हमें बाबा को पकड़े रखना है इस रीति से कि हाँ बाबा मैं सदा आपके साथ साथ हूँ, साथ रहूँगा, हाँ मैं आप मैं आपसे प्यार करता हूँ।
I will be in your We feel very safe, no, with Baba.
तो हम जब बाबा के साथ होते हैं हमें बहुत सुरक्षित भी अनुभव होता है ना।
Safe from Maya, safe
माया से सुरक्षित रहते हैं, कोई भी जो टेस्ट आता है उससे भी सुरक्षित रहते हैं, कोई परिस्थिति आए उसमें भी सुरक्षित रहते हैं जब हम बाबा के साथ होते हैं।
practicing practical
तो हम प्रैक्टिकल में ये अभ्यास करेंगे, कई बार दिन में ये शांति का प्रैक्टिकल अनुभव करेंगे।
silence. Better, even
हर रोज बेहतर होता जाना चाहिए जब भी हम करेंगे।
the morning,
पहले सुबह में, पहले दिन सुबह में भले ही आपको कुछ संकल्प आएँगे तो, लेकिन जैसे ही आप करते रहेंगे तो और बेहतर होता जाएगा हर दिन।
benefit.
तो फिर आप उसका फायदा भी देखेंगे कि जब वो प्राप्ति होती जाएगी, तो जब प्राप्ति होगी तो आपको लगेगा कि मैं और करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो मुझे बाबा का प्रेम अनुभव होगा, और वो जब अनुभव होगा तो बाबा की तरफ मेरा और आकर्षण होता जाएगा।
And attainment, to do it again.
तो कुछ भी अगर वो उसमें अटकता हो उस याद में,
My are more in the mind than Baba's remembrance.
तो बाबा को याद करके उसको ठीक करता रहूँ।
Want to do it more.
बाबा की याद से मुझे जो भी फ़ायदा जब प्राप्ति अनुभव होगी तो मैं और और उसको करना चाहूँगा। तो बाबा ने जैसे सदगुरुवार में कहा, हमने बातचीत किया और पूरे विश्व में अभी तो सब लोग सोच रहे हैं ज़्यादा करने का।
All of us worldwide for something which we need to do. So when initiated,
तो जब बाबा ने ये निर्देश दिया मुरली में तो हमने इस पे चर्चा की और मैंने कहा कि हम ये अभ्यास शुरू करते हैं, तो हम आपको वो समय बताएँगे।
I said, let's do it. So we will
तो आपको क्या करना है कि, तो दीदी अभी बोल रहे हैं,
So I think as I
तो मुझे क्या करना है, जैसे जैसे मैं अभी बता रही हूँ इस चीज़ को, तो आप अपनी बुद्धि,
mind calm and intellect,
आप अपनी बुद्धि को, मन को एकदम स्थिर, मन शांत, बुद्धि स्थिर, और आप ये ज़बरदस्ती नहीं करेंगे।
forcefully, but it's like you withdraw, you take it,
आप आप जैसे परे चले जाएँगे, जैसे मिसाल के तौर पर आप बेहद में चले जाएँगे, ऊपर चले जाएँगे।
you go beyond. Just in the beginning,
शुरू शुरू में होंगे कुछ संकल्प आपके मन में, मैं आत्मा शरीर का मास्टर, शरीर का मालिक हूँ।
body. Baba said, when you make organs but here the Organs, they are doing so actions pull the mind and intellect.
तो अभी तो देह के अंग उसको खींचते हैं मन बुद्धि को, लेकिन उसको हमें परिवर्तन करना है।
The pull is
मैं मालिक, मैं आत्मा मालिक हूँ और ये मेरे कर्मचारी हैं।
do this, I want. Yes, it be done, but the pull is not there.
हाँ तो वो आकर्षण उतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए अंगों का, जो कि अच्छा नहीं है।
And yes, I have to do it, I will do it, but why
हाँ मुझे कर्म तो करना है, लेकिन हर समय मन क्यों खींचे उस तरफ?
many times I know some mothers stay here.
बहुत बार मुझे मुझे पता है कि जो भी यहाँ पे रहते हैं सेंटर पे, तो सुबह सुबह उनको ब्रह्मा भोजन बनाना होता है।
No, they have to make Brahma Bhojan. So I night time and it has to be tomorrow morning, but they are only thinking about
तो तो उनके उनके संकल्प चलते रहते हैं, एक दिन पहले भी कि मुझे ये बनाना है, ये पकाना है अगले दिन।
hmm, I have to study, I have to study.
तो मुझे या जो पढ़ते हैं मुझे पढ़ना है, उसके संकल्प चलते रहते हैं।
I said, but study one have to study. But they think more.
तो बहुत ज़्यादा संकल्प चलना ये इसके पहले इतना नहीं।
Than is practical.
तो बहुत बार मैंने ये नोटिस किया है।
The pull, sense organs, organs are pulling mind and intellect.
तो अंगों का आकर्षण मन और बुद्धि पर, वो थोड़ा हमें ध्यान देना होगा।
And that's what Baba meant.
तो यही बाबा का तात्पर्य यही था कि मैं करण करा करावनहार आत्मा और शरीर के अंग करण करणहार हैं।
Said, you are Karan Karavan. You are the ones make use of these organs. But now these organs are pulling.
तो आत्मा मालिक बनके शरीर के अंगों को चलाए।
The soul, mind and intellect towards. Hmm. So actions are always have to be there, no, with body, this whole yagya or family, you know, have but why
तो कर्म तो होना ही है हमेशा। शरीर है, ड्रामा है, तो यज्ञ है, परिवार है, तो कर्म तो करने ही है, लेकिन मन उसमें इतना क्यों खींचे, इस पे हमें ध्यान देना है।
So this word pull. And Brahma Baba used to tell me, give some principles and don't do this because as world server, you are
और ब्रह्मा बाबा मुझे कहा करते थे कि जो भी जैसे हम विश्व कल्याणकारी हैं, विश्व सेवाधारी हैं, तो कुछ करना है, कुछ नहीं करना है, तो बाबा मुझे बताया करते थे।
for different things. Mm, That is why we are careful in relationship, what we we don't accept, what we eat, what we wear, because action pull.
और हमें इस बारे में ध्यान रखना पड़ेगा अपने संबंधों में कि हम क्या खाएं, क्या नहीं खाएं, क्या कैसे बात करें।
To person pull toward material things,
तो बुद्धि किसी भी व्यक्ति, वस्तु की तरफ, साधनों की तरफ बुद्धि वो खींचे नहीं उतना, और भविष्य की तरफ भी खींचे नहीं।
future. Yeah, you plan and be detached.
हाँ, जो भी प्लान करना है वो करना है, लेकिन उसके बाद उससे न्यारा हो जाएं।
Every moment and be detached because
हर पल हमें न्यारा होना है, बेहद में रहना है, क्योंकि ड्रामा तो चलता रहेगा।
still happen what is drama, right? Not just drama, but with consciousness, yes.
सिर्फ ड्रामा कहना नहीं, लेकिन निश्चय से, उस पर निश्चय होना चाहिए।
But what is drama and
तो देखेंगे कि जो भी ड्रामा में होगा, लेकिन खुश रहेंगे, क्योंकि ड्रामा तो कल्याणकारी है।
drama will something good for you.
ड्रामा हमेशा मेरे लिए कुछ कल्याण ही करेगा, लेकिन हम तो हद में सोचते हैं।
Right? Drama is Trikaldarshi like
ड्रा-, ड्रामा तो त्रिकालदर्शी है बाबा के जैसे ही।
and really it Comes out in a very, the way drama works is so
और ये सब जैसे ड्रामा कैसे काम करता है, बहुत ही सुंदर रीति से ड्रामा काम करता है।
we have to have, as Baba said on Thursday, trust.
तो हमें जैसे बाबा ने कहा सदगुरुवार को कि ड्रामा पर मेरा निश्चय होना चाहिए।
So we will give some practices, but tomorrow,
तो हम थोड़ा अभ्यास के बारे में बताएँगे, लेकिन कल
just go beyond body,
इस देह से परे जाने का अभ्यास करें और अपने आप को ये याद दिलाते रहें कि मैं आत्मा मालिक हूँ और ये सब अंग मैं इस्तेमाल करती हूँ कर्मचारियों के जैसे।
soul I am the master, organs So you claim your seat as a master, not that your organs are your mind and intellect.
तो आप अपने सीट पर स्थित हो जाएँ, एक मास्टर, एक मालिक की सीट पर। तो आपके अंग आपके मन बुद्धि को खींचे नहीं।
Hmm? So that all the time your organs are saying, do this, do you might
तो क्या होता है कि हर समय आपके अंग आपको खींचते रहते हैं, ये करना है, वो करना है, लेकिन हर समय ऐसा क्यों होना चाहिए?
And this is where also sometimes we feel
और इसीलिए कभी-कभी हमें यह महसूस होता है कि बहुत कार्य करने वाले हैं, क्योंकि वो आकर्षण होता है उस तरफ।
So taking your mind and intellect
तो हम अपने मन और बुद्धि को बेहद में परे ले जाएंगे, इस अंगों के आकर्षण से परे, और शांति में रहेंगे, अपने अपने अनादि स्वरूप की स्थिति का अभ्यास करेंगे कल, और फिर हर शाम को हम और इस पे चर्चा करेंगे।
to stay in silence eternal space as a seed. We will tomorrow. Every evening more about it. And, uh, if you have
और अगर आपके पास कोई, अगर आपको कोई अनुभव हो या कुछ बताना चाहें तो हम उस पे भी थोड़ा चर्चा कर सकते हैं।
some experience or sharing, Shanti.
ओम शांति। पर सात दिन की शांति की भट्टी कर रहे हैं अव्यक्त परिवार में। तो दिन में पांच बार, साढ़े दस सुबह, साढ़े दस से दस चालीस तक, बारह, साढ़े बारह से बारह चालीस तक।
Everyone. So as Didi mentioned,
Om शांति सभी को। जैसे दीदी ने बताया कि हम शांति का अभ्यास करेंगे एक हफ्ते के लिए, शांति की भट्टी का।
doing one week of it will start from tomorrow.
तो कल से शुरू करेंगे इसको।
Silence of mind, silence of words, silence of eyes, ears.
और इसमें है मन की शांति, शब्दों की शांति या वचन की शांति, आंखों की शांति, कानों की शांति।
Slow down.
और टाइमिंग है, इसका समय है दस बजकर तीस मिनट से सुबह दस बजकर चालीस मिनट तक, फिर दोपहर में साढ़े बारह से लेकर बारह चालीस तक, फिर ढाई बजे से लेकर दो चालीस तक, साढ़े पाँच से लेकर पाँच चालीस तक, सात बजे से लेकर सात दस तक।
30 p.m. 2:30 p.m. to from 7.
ये पांच समय में हम ये अभ्यास करेंगे शांति का भट्टी।
So these are time slots, five times So um, Didi already explained
दीदी ने आपको बता तो दिया ही है कि हम कैसे करेंगे कि ये दस मिनट हम
No listening,
हम कुछ भी सुनना नहीं है, कुछ देखना नहीं है, कुछ बात नहीं करनी है, एकदम शांत, सोचना भी नहीं है, संकल्प भी ना आए।
Doing that
तो हम क्या करेंगे कि हम अव्यक्ति परिवार जूम में शिव बाबा की की तस्वीर डालेंगे।
in Avyakti Parivar Baba. If you would like to join Parivar Zoom at that
तो अगर आप उस समय अव्यक्ति परिवार का जूम ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन आप अगर जॉब पर हैं या व्यस्त हैं तो जहाँ पर भी हैं वहाँ ऐसा अभ्यास कर सकते हैं, जो जूम ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप कर सकें तो अच्छा है।
busy, then do wherever you are. Sit down for 10 minutes with the Zoom, Avyakti Parivar Zoom, you're welcome, or you can do wherever you are. So this is the Bhatti.
तो ये भट्टी का टाइम है, समय है।
And initiative taking for
तो ये कल से शुरू कर रहे हैं नया, कल सा, आगे सात दिन के लिए हम ये अभ्यास करेंगे। तो तो दीदी ने जो बताया वो बहुत ही स्पष्ट हो गया है उससे कि हमें क्या करना है, शांति का अभ्यास कैसे करना है।
made it very clear what
तो मुझे यकीन है कि सब लोग ये इसका लाभ उठाएँगे कल से। ओम शांति।